नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज जो बात करने जाएंगे, कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक या कोई भी टॉपिक में या कोई भी ENTRANCE EXAMINATION इंपॉर्टेंट टॉपिक में बात नहीं करेंगे। आज बात करेंगे कि बेसिक प्रॉब्लम या फंडामेंटल जो प्रॉब्लम होता है स्टूडेंट का MSc ENTRANCE के बारे में, जो डर रहता है, कैसे पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, होगा कि नहीं होगा, बहुत सारा स्ट्रेस आता है पढ़ने के टाइम में, तो उसको कैसे हैंडल कर पाइएगा, तो उसके लिए आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो अच्छा से देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन को बेल को जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि अगर नहीं कीजिएगा तो आपके पास कोई भी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा नहीं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो पहले जो ज़्यादातर बच्चे से हम बात करने या स्टूडेंट से बात करने के बाद हमको जितना पता चला कि MSc ENTRANCE जो एग्जामिनेशन होता है, जितना भी ग्रेजुएशन से आपका MSc जाने के लिए जो ENTRANCE EXAMINATION होता है, CUCET, कोई भी यूनिवर्सिटी का particular exam, BHU, JNU, Delhi university, IIT JAM, GATE, life science, CSIR NET, जो भी हो, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है सब स्टूडेंट का कि वो सोचता ही नहीं कि ये ENTRANCE EXAM में वो क्वालिफाई कर पाए। जो सोचता है उसका तो सही है, अगर आपको पता है कैसे क्लियर करना है, आपको पता है, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अगर किसी बच्चे को अगर लग रहा है कि ये ENTRANCE EXAM मेरे, मेरे अलावा मतलब मेरे से नहीं हो पाएगा, क्यों नहीं हो पाएगा? पहला बात तो कि देखिए सबका ब्रेन एक जैसे काम कर रहा है, तो आप भी कर पाइएगा। जितना भी आपका बेसिस ख़राब रहा है, जितना भी आपको बायोलॉजी का कॉन्सेप्ट नहीं पता हो, जितना भी आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ नहीं पता हो, जितना भी आपको जूलॉजी नहीं पता हो, तीन साल पढ़े हैं, हो सकता है आपको अच्छा से इतना कुछ नहीं आता है, तो आपका गलती नहीं है, तो आप तब भी आप ENTRANCE EXAMINATION क्वालिफाई कर पाइएगा। तो ये वीडियो अच्छे से देखिएगा कि क्या क्या आपको करना चाहिए। तो देखिए कोई भी ENTRANCE EXAMINATION क्वालिफाई करने के लिए आपको सब जितना पढ़े हैं उसको नहीं पढ़ना है, हर वीडियो में यही बताते हैं। तो पहले तो सोच लीजिए कि ये ENTRANCE EXAMINATION सबसे क्वालिफाई हो पाएगा। अगर ये नहीं सोच पाइएगा तो आप सच में ENTRANCE EXAMINATION क्वालिफाई नहीं कर पाइएगा। तो आपको पहले तो सोचना चाहिए कि ये ENTRANCE EXAM हम क्वालिफाई कर पाएंगे, उसके बाद आता है कि कैसे प्रिपरेशन करें। अगर यही चीज़ नहीं रहा तो प्रिपरेशन करिएगा ही नहीं आप। अरे प्रिपेयर अगर आपको सोच में आ गए, अगर आपको लग रहा है कि हम मेरे से ना हो पाएगा तो आप तो प्रिपरेशन करिएगा ही नहीं। आपको पता है कि हम मैं तो नहीं कर पाऊंगा, तो ये मत सोचिएगा, पहले सोच लीजिए कि आप कर पाइएगा। आप बहुत जितना भी आपका बेसिक जितना भी हिला हुआ है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप क्लियर कर पाइएगा, ये आप पहले ठान लीजिए। उसके बाद देखते हैं ज़्यादातर प्रॉब्लम होता है स्टूडेंट का कि अगर कोई जूलॉजी का स्टूडेंट है तो ठीक है, अगर कोई बोटानी का स्टूडेंट है तो बोटानी का एग्जाम दे रहा है ठीक है, कोई माइक्रोबायोलॉजी का स्टूडेंट है माइक्रोबायोलॉजी का एग्जाम दे रहा है ठीक है। जब आप दिक्कत कहाँ आता है कि कोई भी जूलॉजी का स्टूडेंट अगर लाइफ साइंस दे रहा है या बायोटेक दे रहा है तो बीच में आता है क्या, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ। तो वो सोचता है कि हम जूलॉजी, हमको पहला बात तो जूलॉजी अच्छा से, अगर जिसको पता है जूलॉजी अच्छा से तो वो तो ठीक है, उसका नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या होता है बोल रहे हैं, जिसको वो भी नहीं पता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम होता है कि कॉलेज में इतना अच्छे से पढ़ाया नहीं जाता है, फिर इतना बुक्स भी अवेलेबल नहीं होता है, तो पढ़ाई इतना जैसा अच्छा से होता नहीं है। तो पहला बात तो जूलॉजी से अच्छा से नहीं आता है, उसके बाद बोटानी और माइक्रोबायोलॉजी भी पढ़ना पड़ता है, उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ।
तो डिमोरलाइज होता था कैसे क्लियर करें। तो जो बात आपको क्लियर रखना है कि अगर आप जूलॉजी अगर बैकग्राउंड से हैं तो जूलॉजी अच्छे से पढ़ लीजिए, उसके बाद सोचिए कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ क्या करना है, पहले उसको क्लियर कर लीजिए। क्लियर करने के बाद आपको देखना है कि मैथमेटिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना चाहिए, उसमें भी आपको सब नहीं पढ़ना है। तो केमिस्ट्री में कुछ कुछ चैप्टर होता है, उसका भी वीडियो हम बना दिए हैं, वो देख लीजिएगा। JNU का बहुत सारे वीडियो बनाए हैं हम कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ कैसे पढ़ना चाहिए, आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए और क्या क्या इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उसके बाद आपको सोचिएगा कि मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री हम तो अच्छा जाता ही नहीं है, तो वो भी आपका हो जाएगा, अच्छा से कीजिएगा तो। सिलेक्टिव चैप्टर होता है जो पढ़ना आपको चाहिए, तो वो देख लीजिएगा। उसके बाद आता है कि जो जिसका तो बैकग्राउंड अच्छा है, मतलब जूलॉजी अच्छा से आता है, लेकिन माइक्रोबायोलॉजी जूलॉजी माइक्रोबायो अगर कोई जूलॉजी का स्टूडेंट है अब तो वो अगर MSc लाइफ साइंस करने जाता है तो उसका botany microbiology physics chemistry math आता है, तो वो एक दिक्कत है। तो उसको भी मैं सोचिए, क्योंकि आपको जैसे जूलॉजी में अगर क्लासिकल पार्ट पढ़ रहे हैं तो बोटानी में भी ऐसे पार्ट रहता है, माइक्रोबायोलॉजी में रहता है, तो क्लासिकल पार्ट से लाइफ साइंस में ज़्यादा क्वेश्चन आता नहीं है। तो उसके अलावा जो आपको पढ़ना है कि जो आप पढ़े हैं पहले से, जो modern part cell biology molecular biology immunology, वही पार्ट पूछा जाएगा वहाँ पर भी। तो क्लासिकल पार्ट से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, तो उसका टेंशन मत लीजिएगा। उसके बाद आता है केमिस्ट्री फिजिक्स मैथमेटिक्स। केमिस्ट्री में हर चैप्टर, हर लाइफ साइंस के ENTRANCE EXAM से एक ही चीज़ पूछा जाता है, thermodynamics, chemical kinematics, electrochemistry, chemical bonding, फिर इक्विलिब्रियम से क्वेश्चन, पीएच फेज से क्वेश्चन पूछता है, और सम बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। मैथ में आपको जो चीज़ें पूछा जाता है जो आप पहले से करके रखे हैं, probability, permutation, combination, set, limit, ये सब पूछा जाता है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता, उसके बाहर कुछ पूछता ही नहीं है। उसके बाद जो आता है फिजिक्स, फिजिक्स में आपको कुछ बहुत चीज़ नहीं पढ़ना है, काइनेमेटिक्स पढ़ना है, लॉ ऑफ मोशन पढ़ना है, तो ये होता है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी का पार्ट हो गया। तो अगर ये चीज़ आप अच्छे से कर लीजिएगा, कोई भी ENTRANCE EXAM अच्छे से क्वालिफाई कर पाइएगा। तो मेंटेलिटी बैरियर को आप तोड़िए पहले कि आपको कोई भी ENTRANCE EXAM से आप क्लियर कर पाइएगा। अगर जूलॉजी से है तो कोई भी एंट्रेंस, जूलॉजी से है तो माइक्रोबायोलॉजी का आपके क्लियर कर पाइएगा, क्योंकि नाम जूलॉजी बोटानी केमिस्ट्री ये सब होता है, लेकिन देखिएगा जूलॉजी में क्लासिकल को अगर डिलीट कर दीजिएगा तो आपका जो नॉर्मल पार्ट होता है सेल बायोलॉजी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, वो बोटानी का बच्चे को पढ़ा जाता है, सेम स्टूडेंट माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ता है। तो कुछ कुछ चीज़ें अलग होता है, लेकिन मेजोरिटी चीज़ एक ही रहता है, सेम रहता है। इसलिए आप कोई भी ENTRANCE EXAM क्वालिफाई कर पाइएगा अगर अच्छे से ध्यान से आप एनालाइज कीजिएगा तो। जब तक चीज़ को समझिएगा नहीं तब तक अच्छे से अगर अगर समझ नहीं पा रहे तो कोई भी चीज़ आप क्वालिफाई नहीं कर पाइएगा। इसलिए बोलते हैं कि आप पहले मेंटेलिटी बैरियर को तोड़िए, अगर सोच लीजिए कि ENTRANCE EXAM आपसे क्लियर हो पाएगा, उसके बाद आप देखिए क्या क्या करना चाहिए, स्ट्रेटेजी उसके बाद आता है। उसके बाद आपको देखना पड़ेगा कितना ईजी वे में हम कर पाएँ, इतना ईजी में आप कर पाइएगा उतना अच्छा होगा। उसके बाद आपको क्वेश्चन पैटर्न को समझना है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको क्वेश्चन ही जाके सॉल्व करना है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। इस रिलेटेड वीडियो अगर आपको और चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बोलिएगा क्या क्या वीडियो आपको चाहिए नहीं चाहिए, हम वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।